दुनिया चाबी चोर एक वक्त की बात है किसी गाउं में एक बहुत बड़ा चोर रहता था वो अपने साथियों के साथ मिलकर रोज रात को चोरी किया करता था वो लोगों के घरों में जाते और जो चीज भी हात लगती वहां से उठा कर ले आते थे गाउं वाले रोज हुई चोरी से बहुत परिशान थे बाई राट को मेरे घर से मेरी बीवी के सोड़े का हाठ चोरी हो गया हाँ बाई परसो मेरे घर से भी चोरी हो गयी चोर हमारा सारा पैसा चोरी करके ले गया बाई अब हमें कुछ करना पड़ेगा इस तरह चोरिया होती रही तो हम एक दिन कंगाल हो जाएंगे इस तरहां सब इकठे होकर गाउं के वडेरे के पास आते हैं और उन्हें सब माजुरा बताते हैं ये तो बहुत फिकर की बात है इस तरहां तो हमारे माल के साथ साथ हमारे बच्चे भी महफूज नहीं है क्या आप सब लोगों ने पुलीस में रिपोर्ट जमा करवाई हैं नहीं वडेरे सहब हम क्या खाक रिपोर्ट जमा करवाएं ठाने वाला इस्पेक्टर तो हमारी कोई बात नहीं सुनता अच्चा तो ये बात है तुम चलो मेरे साथ थाने फिर गाउवाले सब थाने पहुंच जाते हैं उस वक्त थाने में मीठे नामी पुलिस इस्पेक्टर की ड्यूटी होती है बहुत अच्चा कि आप लोगों ने जो यहां आ गए मीठे की पकड़ से आज तक कोई मुझरिम नहीं बचा अरे इस्पेक्टर साब बस करो अभी तक आप से चोर तो पकड़े नहीं गए तो बचेंगे कहां से नहीं शायद आप लोगों को मेरी काबलियत का इलम नहीं है जो डॉन बारा मुलकों की पकड़ में नहीं आ रहा था मैंने उसे पकड़वाया है अरे वाइस्पेक्टर साब यह तो हमारी खुश नसीमे है जो हम आप जैसे ओफीसर के साथ काम कर रहे हैं जी हां मुझे बराक उबामा का फून आया था कि मीठे बेटा हमारे मुलक में आओ हमारी पुलिस को चोर पकड़ने की ट्रेनिंग दो और हम आपके खाने पीने और रहाइस का सारा खर्चा उठाएंगे अरे वाइस्पेक्टर साब फिर आप ने क्या कहा इंस्पेक्टर साब इतनी लंबी लंबी ना छोड़ो आप चोर को पकड़ो उसने नाग में बहुत दम किया हुआ है उस्ताद चावलों का दम तो सुना है ये नाग का दम पहली बार सुन रहा हो मुन्शी ये वो दम है जो यक दम होता है खैर आप सब लोग जाएं हम जल्द उसे पकड़ लेंगे बस फिल वो वहाँ से चले जाते हैं तो मुन्शी कहता है मुझे उस्ताद लोगों को बहुत शक हो गया है अब कुछ करना पड़ेगा कुछ तो हम बाद में करेंगे मुझे तो इस बात का गुस्सा है कि कल उन्होंने सोने का हर चोरी किया और मुझे मेरा हिस्सा अभी तक नहीं पहुँचाया साहब मुझे तो लगता है वो सारा बाल खुद ही घबद करने के चक्रों में है मीठा इस्पेक्टर ऐसा नहीं होने देगा तो गाड़ी निकाल उनके पास चलते है फिर वो दोनों गाड़ी में बैठ कर उस चोर के अड़े पर पहुचते है हाँ बीठे खेर से आए हो राणा साहब बहुत अफसोस की बात है कल रात आपने सोने का हर चोरी किया और मुझे मेरा हिस्सा अभी तक नहीं भेजा बीठे तुझे तेरा हिस्सा कब नहीं मिला हाँ बेचेगे तो तेरा हिस्सा तुझे पहुचा जेगे ना ओए यार मैं तो ऐसे ही खाम खामे परेशान हो रहा था अच्छा राना साब आप लोग अभी कुछ दिन चोरी ना करो लोगों को शक हो गया है आप पूरे गाउवाले आयते थाने में बहुत गुस्से में थे बीटे हमें ये बाते ना सुखा चोरी नहीं करेगे तो खाएगे कहां से और तुए काब कर किसी भी गाउव के लड़के को पकड़ के जेल में डाल दे और गाउवालों को दिखा दे कि हमने एक साथी पकड़ लिया है बाकी भी पकड़े जाएंगे अरे वा राणा साब क्या कमाल का आइडिया दिया है आपने मैं आज ही कोई बकरा पकड़ता हूँ बस आप मेरा हिस्सा टाइम पर पहुंचा देना ठीक है ठीक है जो यहाँ से फिर वो वहाँ से चल पड़ते हैं तो मुन्शी कहता है उस्ताद लड़के को बन कहा करेंगे लोकर की चाबी तो खराब है वो पहले ठीक करवा लो हाँ ठीक है मुन्शी किसी चाबी वाले के पास चलो फिर वो बिट्टू नामी चाबी मेकर से चाबी ठीक करवाने पहुंच जाते हैं और कुछ देर में चाबी तयार हो जाती है इस्पेक्टर शाब चाबी तयार हो गई है पचाच रुपे डेड़ो क्या पचाच रुपे ओ तुझी अकल है के नहीं पुलीस से पैसे मांगता है मुन्शी डाल इसे गारी में इसे ठाने ले कर चलते हैं बाई शाब आशाब बट करे मैं एक बहुत घरीब इंशाड हूँ मेरे गड़ में शिर्फ और शिर्फ मेरी मा है और हमारा कोई कमारे वाला नहीं है फिर तो और अच्छी बात है तेरे उपर चोरी का परचा देना ज़्यदा असान होगा फिर वो उसे गारी में बिठा कर अपने साथ ले चलते हैं बिठ्टू उनकी बहुत मिन्नत करता है लेकिन वो उसकी एक बात नहीं सुनते और जेल में बंद कर देते हैं जब ये बात बिठ्टू की मा को पता चलती है तो वो रोती हुई पुलिस के पास पहुंच जाती है इस्पेक्टर साब इस्पेक्टर साब आपने मेरे बेटे को क्यों बंद कर दिया है इसका क्या कसूर है ओ अमा जरा हराम से तेरा बेटा कोई माज़ूम नहीं है रोज रात को लोगों के घरों से चोरिया करता है इस्पेक्टर साहब आपको कोई खलिट से भी हो गई होगी मेरा बेटा तो चाबियों का काम करता है इस्पेक्टर साहब इसे चोड़ो ओमा बसकर हमें सब पता है दिन में चाबें और राप को लोगों के घरों से चोरियां करता है अभी जान पुलीश पेड़े जूट बोल रहा है और चुपकर चुपकर बना अंदर आकर तुझे लितल लगाओगा मुझी तु बस गाउवालों को बुला कि हमने चोर पकड़ लिया है ठीक है उस्ताद नमी लेकर आपा हो फिर वो बिट्टू की मा को बाहर निकाल देते हैं और मुझी सब गाउवालों को ले आता है अच्चा तो ये रात को हमारे घरों से चोरिया करता है हाँ यही चोरिया करता है देखा नहीं चोरी का माल खा खा कर इसका पेट कितना मोटा हुआ है बिट्टू उन सब को यकीन दिलाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन कोई उसकी बात का यकीन नहीं करते और वहाँ से चले जाते हैं रात होती है तो बिट्टू की मा रो रोकर अल्ला से दुआएं करती है वहाँ थाने में पुलिस वाला बैठा होता है कि उसी चोर का फून आता है और वो रात को वडेरे के घर चोरी करने का प्लैन मीठे को बताते है बिट्टू उनकी सारी बाते सुन लेता है अच्छा तो ये चोरों के शार्ट मिला हुआ है ओ चाबी मेकर मैं आज तेरे साथ रहूंगा कहीं तु जेल का ताला ही ना खोल ले कल हम तुझे बड़ी जेल में मुंतकिल कर देंगे फिर मीठा बिट्टू के पास बैठ जाता है और कुछ देर बाद उसे नींद आ जाती है तो अचानक मीठे की जेब से चाबी बाहर निकलती है बिट्टू वो चाबी निकालता है और जेल खोल लेता है और जल्दी से वडेरे के घर जाता है और उसे सारी बाते बताता है मैं कैसे माननू के तुम सच कह रहे हो वडेरे शाब जब आपके घर चोड़ आएंगी तो आपको खुझ यकीर आ जाएगा ये कहकर बिट्टू वहाँ से चला जाता है और वापिस पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है तो मीठा अभी तक सो रहा होता है बिट्टू वापिस जेल के अंदर चला जाता है कुछ ही देर बाद मीठे की आँख खिल जाती है वो बिट्टू को देखता है और वापिस सो जाता है वहाँ वडेरा अपने बंदों को दरख्त के पीछे छुपा देता है कुछ ही देर में वो चोर चोरी करने आता है वडेरे के बंदे बाहर निकल कर उसे पकड़ लेते हैं और उसे थाने ले जाते हैं मीठे उठ देख कौन आया है चोर भाई आप कैसे बगड़े गए मीठे इसे हमने पकड़ा है ये असल चोर है और जिसे तूने अंदर बंद किया है वो चोर नहीं है अच्छा भाई साब मैं इस चोर को अंदर बंद करता हूँ अभी मीठे अब तू इसके साथ अंदर जाएगा मैंने असल चोर से बात कर ली है तू आज से जॉब से फारिक हुआ फिर वो बिट्टू को निकाल कर मीठे की खुब दुरगत बनाते हैं कि उसे नानी याद आ जाती है मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा शुक्रिया